हर इंतजाम किए गए हैं। बैरक के अंदर जवानों को गर्म रखने के लिए खास तरह के हीटर लगाए गए हैं। साथ ही बैरक को इस तरह से बनाया गया जिसमें जवानों को ठंड कम लगे। साथ ही जवानों के लिए गर्म कपड़े और कंबल के भी इंतजाम किए गए हैं।
जैसे कि आप देख रहा है, हम कोर ऑफ इंजीनियर के जवान विंटर हैबिटेट बनाने के कार्य में जुड़ी हुई है। इस कार्य में हमने लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए जल्दी से जल्दी जवानों के रहने के जगह, बाथरूम फैसिलिटीज और हीटिंग अरेंजमेंट का इंतजाम किया गया है। हमारे इस शेल्टर कस्टम मेड है, जो कि फास्ट इरेक्टेबल और कंटेनराइज्ड शेल्टर्स है, जिसको जल्दी से जल्दी इरेक्ट कर सकता है। हमारे इस शेल्टर्स प्री फैब्रिकेट प्री फैब्रिकेटेड होने के कारण इसको निर्माण में बिल्कुल कम मात्रा में सीमेंट और सैंड का इस्तेमाल हुआ है।
तो भारत की तैयारी कैसी? दरअसल ये दो तस्वीरें आपको ये बयां करवा देंगी। टैंक रेजिमेंट वहाँ पूरी तरीके से मुस्तैद है। वहीं जवानों के लिए खास बैरक का इंतजाम किया गया है, जहाँ पर जब तापमान माइनस पर पहुँच जाता है आने वाले ठंड में, तो ऐसे में इन बैरकों पर दरअसल ये जवान रह सकते हैं, जहाँ ये सुविधाएँ दी गई हैं कि इन्हें कम से कम ठंड वहाँ पर लगे और पूरी तैनाती, पूरी तैयारी यहाँ पर कर ली गई है। और चीन ये देखकर घबराया हुआ भी है कि किस तरीके से भारत की तैयारी है। अनुराग हमारे साथ जुड़ चुके हैं इस वक्त, यानी अनुराग, भारत की तैयारी एक मुंहतोड़ जवाब जरूर है चीन के लिए फिलहाल।
देखिए, बिल्कुल मुंहतोड़ जवाब है और आ, मैं तो ये कहूँगा कि मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री शायद दुनिया में अकेली ऐसी फोर्स है जो इस हाइट पर, जिसकी हम बात कर रहे हैं पूर्वी लद्दाख, पूर्वी पेंगोंग की, वहाँ पर इस हाइट पर टैंक्स को चलाना, मशीन को ऑपरेट करना, उसके फ्यूल को जमने ना देना, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण बात होती है। और अब जैसे जैसे आगे ठंड बढ़ती जाएगी, अगर इस अगर इस मौसम में भी वो अपनी टैंक रेजिमेंट को भारत की सेना ऑपरेट किए हुए है और मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री इस, इस काम में कामयाब है, तो आप समझ सकते हैं कि दुनिया की सबसे बेहतरीन फोर्सेज में हम लोग शुमार होते हैं। और वो इसी कारण से होते हैं कि हमारी मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री के पास वो ताकत है कि वो इक्विपमेंट को इस हाइट पर भी, इस मौसम में भी ऑपरेशनल रख सकती है। और यही दुश्मन के लिए सबसे बड़ा डर है। चीन को यही डर सता रहा है कि जब उसके जो सैनिक हैं वो तक एक्लेमेटाइज नहीं हो पा रहे हैं वहां पर, वो वहां पर रहने की क्षमता नहीं रखते हैं। ऐसी स्थिति में न सिर्फ हमारे सैनिक एक्लेमेटाइज हो गए हैं बल्कि टॉप पोजीशंस पर हैं, और साथ ही जो टैंक रेजिमेंट है उसको वहां पर ऑपरेशनल रखना, ये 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 जो वीडियो है, ये जो विजुअल्स हैं, ये सेना की तरफ से सिर्फ इसीलिए जारी किए गए हैं क्योंकि जो मनोवैज्ञानिक दबाव चाइना बार बार डालने की कोशिश करता है, उनको ये समझाने की कोशिश है कि भारत की मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री इस हाइट पर भी अपने टैंक्स को ऑपरेशनल रख सकती है, तो फिर चाइना समझ ले कि उसकी क्या स्थिति है और वो किस हालत में है एलएसी पर हमारे सामने। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि अब जब बर्फबारी यहाँ पर शुरू हुई है, वो बहुत बड़ा चेंज लाने वाली है इस इस फाइट में, और उसमें भारतीय सेना का अपर हैंड कहीं ना कहीं है। पहली बर्फबारी जो है एलएसी पर हो चुकी है और अब ये लगातार मौसम ठंडा होता जाएगा और माइनस थर्टी, माइनस थर्टी फाइव तक टेम्परेचर इन इलाकों में चला जाता है, जिनमें कि चाइना की फौज का हमारे सामने ठहरना बहुत ही मुश्किल होगा।
बिल्कुल, यानी अंदाजा लगाइए कि किस मौसम में हमारे जवान वहाँ मुस्तैदी के साथ रहते हैं, न सिर्फ रहते हैं, पूरी मुस्तैदी के साथ वहाँ जूझते हैं किसी भी सिचुएशन, किसी भी हालात के लिए। लेकिन अनुराग, जरा आप बताइए, क्योंकि आप ग्राउंड पर देखिए मौजूद हैं, आप बखूबी बता पाएंगे कि किस तरीके की चुनौतियां हमारे इन जवानों के सामने आती हैं और उनसे निपटने की तैयारियां आप क्या देख पा रहे हैं वहां पर?
देखिए, पूरी तैयारी भारतीय सेना की तरफ से। मैं कुछ तस्वीरों के साथ मैं ये बात आपको समझाना चाहता हूं कि आप अगर लेह के आसपास अगर आप पूरे इलाके में देखेंगे, एलएसी तक, यहां से लेकर एलएसी तक बर्फबारी लगातार कल से हो रही है और सामने की चोटियों पर अगर आप देखेंगे तो बर्फ पूरी तरह आपको नजर आएगी। इसी दिशा में एलएसी और जो पेंगोंग का इलाका है वो है, वहां पर भी एलएसी पर भी बर्फबारी हुई। और इसका मतलब सीधे सीधे ये है कि अगर आप सत्रह हज़ार अठारह हज़ार फीट की हाइट पर चले जाते हैं तो वहां पर अमूमन रात को माइनस टेन तक टेम्परेचर चला जाता है। तो अगर ये बर्फबारी इसी तरीके से होती है तो सात आठ फीट की बर्फ हो जाती है इन इलाकों में और जो टेम्परेचर है वो minus thirty five forty degree तक चला जाता है। तो यहाँ पर आपकी विल पावर काम आती है, आपकी ट्रेनिंग काम आती है, आपका एक्लेमेटाइजेशन काम आता है और ये तीनों चीज़ें भारतीय सेना तीनों चीज़ों में सुपीरियर है कहीं ना कहीं चाइनीज़ पीएलए आर्मी से। उस लिहाज से अगर देखें तो भारत का अपर हैंड है और एक्लेमेटाइजेशन के लिए हमको अच्छा खासा वक्त मिल गया है, क्योंकि ये जो ये जो चीन ने हरकत मई जून में की थी उसके बाद सर्दियां आते आते हमारे करीब करीब आप, आप समझिए कि जो तादाद थी हमारी फौज की वो दोगुनी हो चुकी है पिछले एक महीने की, की अगर हम बात करें तो। सारे जो हमारे जवान हैं वो एक्लेमेटाइज्ड हैं, वेल ट्रेंड हैं, विल पावर बहुत स्ट्रांग है, उनको लोकल सपोर्ट मिल रहा है और पूरे तरीके से सेना की तरफ से जितने इक्विपमेंट्स और गियर्स हो सकते हैं उन सब का इंतजाम किया गया है। इसलिए इस सर्दी में कम से कम सर्दियों में भारत अपनी पोजीशन पर पूरी तरह से काबिज है, स्ट्रांग है। चाइना को यह देखना होगा कि क्या वो सर्दियों में भी टिक पाएगा, जो वो बार-बार टॉक्स को डिले करने की अपनी टैक्टिक्स अपना रहा है, क्या वो सर्दियों के इस मौसम में उनकी फौज टिक पाएगी यहाँ पर? ये बड़ा सवाल चाइना के लिए।
बिल्कुल अनुराग, रहिए आप हमारे साथ। वहीं लद्दाख।